Hello friends, welcome you all. आज मैं आपको जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे एक ऐसे शेयर की जिसने एक बहुत बड़ी गिरावट देखी और 3300 के लेवल से वो गिर के किस लेवल तक पहुंचा उसको देखेंगे। आज की डेट में 1500 के आसपास ट्रेड कर रहा है। इतनी बड़ी गिरावट के बाद Reversal के संकेत के ऊपर नजर डालेंगे, समझने की कोशिश करेंगे क्या कुछ स्टॉक में हो रहा है, इसके प्रॉफिट रेवेन्यू की तरफ फोकस करने की कोशिश करेंगे, टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से कुछ सीखने की कोशिश करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी और प्राइस एक्शन के माध्यम से आप कुछ सीख सकते हो। यहाँ पे ये सीरीज आपके लिए है और आप इसको देखिए, समझिए, सीखिए, प्रैक्टिस कीजिए। और मैं आपको बार बार एक ही चीज़ कहता हूँ कि भाई सीखने के लिए अगर कोई चीज़ चाहिए होती है टाइम, और टाइम बहुत ही वैल्यूएबल है, तो टाइम स्पेंड करना पड़ेगा आपको प्रैक्टिस में। आपने बेसिक्स यहाँ से देख लिए, उसके बाद प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। आप मानो या ना मानो, लेकिन ये सच्चाई है। अगर आप टाइम स्पेंड करोगे तो definitely you will learn lot of things. मैं कहूँगा बहुत अच्छे से आपको चीज़ें समझ में आएंगी, आप रिलेट कर पाओगे, आप अपने एंड पे कुछ ना कुछ अपने दिमाग में चीज़ें सेट कर पाओगे जब आप प्रैक्टिस करोगे। क्योंकि आप देखोगे चीज़ों को, बहुत सारे चार्ट्स को आप देखोगे, एक एंगल से, एक नज़रिए से देखने की कोशिश करोगे, समझने की कोशिश करोगे तो वो चीज़ आपको समझ में आएगी। तो यही बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है और मैं यही कहूँगा प्रैक्टिस करते रहें और रिस्क मैनेजमेंट को हमेशा टॉप प्रायोरिटी दें। अभी थोड़ी देर पहले हमने उमंग डायरीज के माध्यम से कुछ सीखा था, आज हम बात करेंगे एक ऐसे स्टॉक की जिसका आप रेवेन्यू देख लीजिए कॉन्टीन्यूसली बढ़ रहा है, जिसकी प्रॉफिटेबिलिटी देख लीजिए कॉन्टीन्यूसली बढ़ रही है, ज़बरदस्त मैं कहूँगा। रेवेन्यू देखिए, प्रॉफिट देखिए, लेकिन उसके बावजूद शेयर के प्राइस को देखोगे तो काफ़ी नीचे है। ये देखिए 1492 का शेयर, अगर यहाँ पे देखा जाए 7000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, एक स्मॉल कैप कैटेगरी कहूँगा Indigo Paints. देखिए पेंट की दुनिया में अगर कोई बेताज बादशाह हो तो कौन है? एशियन पेंट। और फिर आता है आपके पास बर्जर पेंट, तो उसी सेगमेंट में Indigo Paints का यह शेयर है। प्रॉफिट पिछले तीन साल से लगातार 28% के हिसाब से बढ़ रहा है, रेवेन्यू बढ़ रहा है, कोई कमी नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी शेयर का प्राइस इतने नीचे। आपको यार ऐसा क्यों? जरा देखते हैं, समझने की कोशिश करते हैं प्राइस एक्शन के माध्यम से। मैं आपको इंडिगो Indigo Paints के मंथली चार्ट के ऊपर लेके जाऊंगा, यहाँ पे समझिए। अब स्टॉक में कितनी बड़ी गिरावट आई। आप स्टॉक के अगर मैं हाई लेवल को देखूं तो ये स्टॉक के प्राइस देखिए ये है ऑलमोस्ट 3300 के ऊपर। यहाँ पे देखोगे तो 70% की गिरावट, मतलब उस हाई के लेवल से कहाँ ये पहुंचा जमीन पे। क्या लेवल था देखिए, मतलब आपको क्या इतनी बड़ी गिरावट। लेकिन इस गिरावट के बाद अगर इस शेयर को देखो तो कुछ ना कुछ आपको जो संकेत दिख रहे होंगे आपको क्या यार कहीं ना कहीं कुछ Reversal के संकेत। और कभी भी हम बार बार कहते हैं ना कि ये इंपॉर्टेंट पार्ट, ये Indigo Paints की चर्चा हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि अगर आप इस स्टॉक को ध्यान से देखो, एक बड़ी गिरावट आती है, एक बहुत ही बेहतरीन तरीके का वी आप देखिए, और ऐसी सिचुएशन के बाद अगर कोई करेक्शन मिल जाए थोड़ा टाइम लेके, आप मानो या ना मानो, अगर कोई करेक्शन मिल जाए थोड़ा टाइम लेके तो मज़ा आ जाता है। और ये स्टॉक उसी तरीके के करेक्शन के ऊपर चल रहा है। हम क्या कह रहे हैं, एक बड़ी big fall then big jump, और उसके बाद एक करेक्शन बड़ी in terms of in terms of time. अब देख रहे हो ना, जितनी स्पीड से ऊपर गया उसकी दुगनी स्पीड से स्लो हुआ है। मतलब टाइम के हिसाब से इसने अपना टाइम लिया है और फ्रेश एनर्जी जनरेट कर रहा है इस लेवल तक पहुंचने के लिए। देखिए अब इसका पोटेंशियल आप यहाँ पे देख पा रहे हैं यार कितना पोटेंशियल है। अगर मैं करंट प्राइस के बारे में बात करूँ तो आपको हो गया इसका तो बहुत ज़बरदस्त पोटेंशियल है, वो 121 परसेंट। यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ तक ही 80 परसेंट है। अब इससे उम्मीद क्या होगी, चलिए इससे प्रोसेस की उम्मीद करते हैं। यहाँ से ऊपर जाते हुए इससे कुछ इस तरीके से उम्मीद लगाएंगे, फिर आगे की कहानी। लेकिन छोटे टाइम फ्रेम पर अगर आप यहाँ पे भी देखोगे तो आपको छोटे करेक्शंस देखने को मिलेंगे। तो ये है Indigo Paints, शेयर में कोई कमी नहीं, लेकिन उसके बावजूद भी इतनी बड़ी गिरावट। अब जरा वीकली चार्ट्स पे चलते हैं। वीकली चार्ट में पिछले हफ्ते का अगर मैं वॉल्यूम कहूँ तो मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगा। और आप खुद देखिए ये पिछले हफ्ते का वॉल्यूम और यहाँ पे 17 अप्रैल 2023 का वॉल्यूम, आप खुद देख सकते हो कि यार यहाँ पे कोई ना कोई कुछ ना कुछ एक्टिविटी चल रही है। और दूसरी अच्छी चीज़ मुझे ये स्टॉक की ये लगी, मैं यही इंतज़ार कर रहा था ये मोमेंटम में जाए और ये मोमेंटम में गया। मोमेंटम में गया उससे पहले मुझे एक डाइवर्जेंस की सिचुएशन यहाँ पे देखने को मिली वीकली चार्ट में। डाइवर्जेंस देखते ही हमारे लिए स्टॉक इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे मैं कहूँ ये आपके लिए पहला एंट्री का मौका अगर आप देखोगे तो, और उसके बाद अगर आप देखोगे तो अब ये सेकंड पॉइंट बन रहा है। Point number one, point number two, momentum back, correction, momentum lost, अब ये नेक्स्ट लेवल देखिए। और अगर ये यहां से वापसी होती है तो देखिए किस लेवल की है ये, वीकली पे अपने इस जोन पे इंपॉर्टेंट, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट जोन पे। तो ये Indigo Paints जरा देखिए, मोमेंटम, आरएसआई, प्राइस, तो अगला जो अचीव करने वाला पार्ट है वो कहाँ है, क्या अचीव ये कर सकता है। तो लाइन ड्रॉ करते हैं इसके जोन्स के ऊपर। सबसे पहले तो ये एक बहुत ही साधारण सा जोन, फिर एक ये जोन जो जहाँ पे थोड़ा हॉल्ट किया है और छोटे टाइम फ्रेम पे इसी तरीके से करेक्शन बनेंगे, फिर ये जहाँ से एक बड़ा फॉल स्टार्ट हुआ है, फिर लास्ट जोन जो है। अब हमने इसको चार जोन्स में डिवाइड कर लिया। अब ये कैसे अचीव करता है इन जोन्स को, चार जोन्स का मतलब स्मॉलर टाइम फ्रेम में कहीं ना कहीं आपको ये एक बड़ा जोन है बीच में, कहीं ना कहीं इस तरीके का ये पाथ आपको हो गया हुआ। अब यहाँ पे जब हम एंट्री लेते हैं ना तो हमारा रिस्क क्या होता है, लेकिन जब हमारी एंट्री यहाँ पे बनती है तो हमारा रिस्क ऑप्टिमाइज हो जाता है।
आप कहोगे यार ये तो बहुत ही बढ़िया बात है। अब मैं मान के चलता हूँ पंद्रह सौ रुपये पे मैं एंट्री ले रहा हूँ और मेरा स्टॉप लॉस है ऑलमोस्ट ट्वेल्व फिफ्टी का, ट्वेल्व सिक्सटी, ट्वेल्व फिफ्टी या दो सौ ढाई सौ पॉइंट का मेरा स्टॉप लॉस मुझे देखने को मिल रहा है। अब ये मान के चलिए मैं यहाँ पे अगर चलिए एंट्री लेता हूँ यहाँ पे और इतना मेरा रिस्क यहाँ पे मुझे दिख रहा है ढाई सौ पॉइंट का, और मैं मेरी जो कैपेसिटी है वो है मात्र ढाई हज़ार का रिस्क लेने की स्टॉक। तो मेरे जो क्वांटिटी होगी वो कितनी होगी, वो होगी मात्र और मात्र दस, इससे ज़्यादा नहीं होगी। क्यों? क्योंकि मेरी लॉस लेने की कैपेसिटी ही कितनी है, ढाई सौ, कितनी, ढाई हज़ार। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट को समझना जरूरी है। This is called risk management. तो यहाँ पे हम दो टाइप के रिस्क मैनेजमेंट का पार्ट का कवरेज करते हैं। एक तो ये पर्टिकुलर स्टॉक वाइज या पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट जो आप कर रहे हो रिस्क के बेसिस पे, और दूसरा इसके हायर लेवल पे। जैसे मैं आपको बार बार कहता हूँ कि आपके पास मान लो पाँच लाख की कैपिटल है, उसको तोड़ दीजिए पचास टुकड़ों में, उसको तोड़ दीजिए पचास टुकड़ों में या फिर पच्चीस टुकड़ों में, जो भी आप उसको, आप उसको भी एक रिस्क मैनेजमेंट का टेक्निक समझिए, क्योंकि यहाँ पे मार्केट का इस तरीके का सिस्टम है, आपने देखा होगा पास्ट में और आगे भी देखते रहोगे। कभी भी कोई शेयर सौ से दस पहुंच जाता है, कभी भी कोई शेयर हजार से सौ रुपये पर पहुंच जाता है, है कि नहीं है? तो ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये रिस्क मैनेजमेंट ये है। रातों रात जीरो हो जाते हैं जी, यहाँ पे देखिए आपने देखा होगा रातों रात सौ से दो पे आ गया, है कि नहीं है? तो वो आपने जो सिचुएशन देखी, ये सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए एक टॉप लेवल का रिस्क मैनेजमेंट, फिर उसके बॉटम पे एक छोटे लेवल का रिस्क मैनेजमेंट। तो आप ओवरऑल अगर आप देखोगे तो आप risk management point of view से चल रहे हो, अपने कैपिटल आपकी जो है वो डबल तरीके से बच रही है। तो फिलहाल ये हमने Indigo Paints को समझने की कोशिश करी, इसमें Reversal को समझने की कोशिश करी, इसमें पिछले हफ्ते के वॉल्यूम को देखने की कोशिश करी, मोमेंटम को समझने की कोशिश करी, और बाकी डिटेल प्राइस एक्शन की बाकी डिटेल्स आपके लिए प्राइस एक्शन की सीरीज है, आप इसको देखिए, समझिए, सीखिए और प्रैक्टिस जरूर कीजिए। देखिए प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जो हमें टू पॉइंट सिस्टम आपको बता रहे हैं, डब्ल्यू फॉर्मेशन, ये, ये है हाई प्रोबेबिलिटी ब्रेकआउट्स। देखिए निफ्टी ईटीएफ मैं कहूँगा बिल्कुल ये और एक इंपॉर्टेंट चीज मैंने आपको यहाँ पे बताई निफ्टी ईटीएफ के बारे में, उसको भी आप सीख, सीख सकते हो, समझ सकते हो। वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और मैं आपको यही कहूँगा रिस्क मैनेजमेंट के बारे में थोड़ा अवेयरनेस भी स्प्रेड करते रहें। And thank you, thank you for watching the video.